जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत करता हूँ। तो आज अपन कवर करने वाले हैं सिक्सटीन ऑफ JANUARY के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और आप सभी का यही क्वेश्चन होगा, सर जो डिले CURRENT AFFAIRS हुए हैं उसे आप कैसे कवर करवाएँगे? तो आप उसकी टेंशन मत लीजिए, desire to learn आपके साथ है। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Consider the following statement about Varuna 2023। तो आपको ये बताना है, इसके स्टेटमेंट अपन को देखना है और आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो अगर मैं आपसे बात करूँ, it is a bilateral exercise between India and USA, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? जी नहीं। कहाँ कौन कौन सी कंट्रीज के बीच में होती है? This is the exercise between India and France. ठीक है, this is the hallmark of India and France relationship, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और आईएनएस चेन्नई और INS Tej are the participants of Varuna 2023। जैसा कि आपको पता है कि आईएनएस से हमेशा क्वेश्चंस आते ही हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो कौन कौन सी आईएनएस पार्टिसिपेट कर रही है? आईएनएस चेन्नई और आईएनएस तेज। ठीक है, ये दोनों, अ, कौन आईएनएस पार्टिसिपेट कर रही है वरुणा 2023 में। तो अपन को बताना है चूज द इनकरेक्ट ऑप्शन। अब आपसे पूछ लिया गया है कि इनकरेक्ट ऑप्शन इसमें से क्या है। देखिए ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए कि इनकरेक्ट पूछा है या करेक्ट पूछा है। तो कौन सा इनकरेक्ट है? तो ओनली वन इज इनकरेक्ट, क्योंकि ओनली अगर आप टू जाएँगे सेकंड स्टेटमेंट पे तो वो क्या है, वो सही है। ठीक है, तो चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो मैं आपसे बात करूँ, ये एक ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन था बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज का, जिसमें इंडिया और फ्रांस ने पार्टिसिपेट कहाँ पे किया, वेस्टर्न सी बोर्ड में, और ये आज से ही स्टार्ट हुई है। तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूँ maritime patrol aircraft P eight I और Dornier integrate helicopters, MiG twenty nine के फाइटर एयरक्राफ्ट, इन सब ने पार्टिसिपेट किया। बट आपको ये जानना इंपॉर्टेंट है, स्टील डिस्ट्रॉयर आईएनएस चेन्नई और guided missile frigate INS Tej, इन दोनों ने पार्टिसिपेट किया है वरुणा 2023 में। चलो आपसे तीन चीज चार चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो फ्रांस के बीच साथ होती है आर्मी की, नेवी की और एयरफोर्स की। ठीक है, अब आप पूछेंगे सर आर्मी की कौन सी होती है, तो आर्मी की कौन सी होती है, आर्मी की होती है शक्ति। ठीक है, आर्मी की होती है शक्ति, और नेवी की कौन सी होती है, वरुणा। ठीक है, और एयरफोर्स की कौन सी होती है, गरुड़, गरुड़ा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं, गरुड़ा अब भी हुई थी रिसेंटली जोधपुर में। ठीक है, जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन में हुई थी इंडिया और फ्रांस के बीच में गरुड़ा एक्सरसाइज, और वरुणा आपको पता लग चुकी है, अब भी स्टार्ट हुई है, और ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगर मैं आपसे बात करूं, कुछ कुछ आईएनएस अब भी रिसेंटली न्यूज़ में थी, तो वो अपन डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
तो अगर मैं आपसे बात करूँ I N S, I N S Kochi, I N S Kochi और I N S Kavaratti, ठीक है, I N S Kavaratti और I N S Sumedha, ठीक है, I N S Sumedha, इन तीनों ने पार्ट किया था कहाँ पे? First international fleet review, first international fleet review ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी बांग्लादेश में, अगर आपको ये पता होगा तो, ठीक है। तो और, और बताता हूँ मैं, चलो मालाबार, मालाबार एक्सरसाइज किस कौन कौन सी कंट्रीज के बीच में होती है? ये होती है ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया और यूएसए के बीच में, ये तो आपको पता ही होगा। अब इसमें कौन सी आईएनएस ने पार्टिसिपेट करा था ये आपको जानना काफी इंपॉर्टेंट है। तो आईएनएस, आईएनएस शिवालिक, ठीक है, आईएनएस शिवालिक और आईएनएस, आईएनएस कामारुता, ठीक है, आईएनएस कामारुता। तो ये चीजें आपको पता होना चाहिए। मालाबार इसमें पार्टिसिपेट करा था शिवालिक और कामारुता ने। अगर मैं आपसे बात करूं कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि अगर आप पूरी इंपॉर्टेंट आईएनएस का वीडियो चाहते हो तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताओ और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। Which state restores old pension scheme in its first cabinet meeting? अगर मैं आपसे बात करूं तो रिसेंटली हिमाचल प्रदेश सरकार ने फोर्थ स्टेट बन चुका है जिसने अपनी जो ओल्ड पेंशन स्कीम थी उसको वापस से रिस्टोर कर दिया है। अब आप मुझसे पूछेंगे सर तीन और कौन थे जिनने रिस्टोर कर दिया है? तो पहला बना था राजस्थान जिसने अपनी पेंशन को कर दिया था रिस्टोर ओल्ड पेंशन स्कीम को, देन छत्तीसगढ़ और कौन बना है पंजाब, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं हिमाचल प्रदेश अभी रिसेंटली क्यों न्यूज में था, अभी हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया था सहायता कोष फॉर डेस्टिट्यूट पुअर पर्सन्स के लिए एक सहायता कोष लॉन्च किया था हिमाचल प्रदेश सरकार ने। अगर आपको यहाँ की एक स्कीम पता होगा नारी का सम्मान, नारी का सम्मान मैं एक एग्जाम में देख रहा था, यहाँ पे एक पूछी गई थी नारी का सम्मान स्कीम कौन से स्टेट से रिलेटेड है। और water sports centre, water sport centre ये भी रिसेंटली इनॉग्रेट हुआ है नवंबर में, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कहाँ पे हुआ है, हिमाचल प्रदेश में। और यहाँ के जो सीएम अभी रिसेंटली चुने गए थे वो कौन है, सुखविंदर सिंह सुक्खू। कौन सी, कौन सी पार्टी से हैं, वो है कांग्रेस से, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट और काफी इंटरेस्टिंग है। Which high court finally reach the resolution in one of the oldest pending case in nation? ये अपने भारत का सबसे ओल्डेस्ट पेंडिंग केस था और ये फाइनली एक रेजोल्यूशन पे पहुंच चुका है। तो कौन से हाई कोर्ट ने ये रेजोल्यूशन किया है? तो ये दिया है कलकत्ता हाई कोर्ट ने। अगर मैं आपसे बात करूं कि इस केस का नाम क्या था, तो इस केस का नाम था the Berhampur, the Berhampur bank case, ठीक है, द बेरमपुर बैंक केस। और ये कब आया था? ये आया था, फील्ड हुआ था 1951 में। और ये एक्चुअली क्या हुआ था, ये बैंकरप्ट हो गया था, ठीक है। तो इस चीज़ से ये दिक्कत हुई थी और ये फील्ड हुआ था 1951 में। तो ये चीज़ कंट्री का लॉन्गेस्ट लीगल डिस्प्यूट था, है ना। तो ये फाइनली 72 इयर्स के बाद ये हो चुका है, रीचेज एक रेजोल्यूशन पे पहुंच चुका है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। यह आपसे डायरेक्ट केस का नाम पूछा जा सकता है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। और कितने सालों बाद हुआ है, तो ये हुआ है 72 इयर्स के बाद। और कौन से हाई कोर्ट ने एक रेजोल्यूशन दिया है, तो वो दिया है कलकत्ता हाई कोर्ट ने। और कौन से चीफ जस्टिस ने दिया है, तो वो दिया है प्रकाश श्रीवास्तव जी ने, जो इस केस के फील्ड होने के बाद पैदा हुए थे 1961 में। ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक बार थोड़ा सा हाई कोर्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, काफ़ी प्रॉब्लम आती है इस चीज़ में, आपको ये चीज़ पता नहीं होती है। तो देखो, Delhi is the only union territory that has a high court. देखो, सिर्फ दिल्ली ही एक यूनियन टेरिटरी जिसके पास अपना खुद का हाई कोर्ट है, ठीक है, इन सिंस 1966 से। और अभी एक और कौन सी बन गई है, अब जैसे आपको पता है जम्मू कश्मीर यूटी में काउंट होने लगा है, यूटी बन चुकी है। तो इन 2019 अब जम्मू कश्मीर के पास भी हाई कोर्ट है जो एक यूटी भी है। अगर आपसे पूछ ले पुडुचेरी, पुडुचेरी कौन से हाई कोर्ट में अपना वर्क करती है, लीगल वर्क होता है, जुडिशरी होती है, तो वो होती है मद्रास हाई कोर्ट में। चंडीगढ़ तो आपको पता ही है Punjab high court, Leh and Ladakh Jammu and Kashmir high court. आपसे पूछ लिया जाएगा अंडमान एंड निकोबार कौन से हाई कोर्ट के अंडर आती है, तो वो आती है कलकत्ता हाई कोर्ट के, ठीक है। ये एक बार क्वेश्चन आया था इसलिए मैंने ये स्लाइड ली है। और ये नोट्स आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ पे टेक्स्ट कीजिएगा, आपको ये नोट्स मिल जाएंगे, पूरा हैंड रिटन नोट्स काफ़ी अच्छे से बने हुए ये आपको मिल जाएंगे। और अगर मैं आपसे बात करूँ दमन एंड दीव और दादरा एंड नागरा हवेली, ये किसके अंडर आती है, ये आती है बॉम्बे हाई कोर्ट के अंडर। इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन को फ्रेम करने की कोशिश की है, ठीक है। तो आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा स्टेट बन चुका है जिसने रिसेंटली लॉन्च किया है और फर्स्ट स्टेट बन चुका है ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी जिसने लॉन्च करी है, तो वो बना है राजस्थान। अगर मैं आपसे बात करूं रिसेंटली इन्हें कौन सा एक ऑब्जेक्टिव पे वर्क किया है, राइट टू साइट। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि कौन से स्टेट ने अभी रिसेंटली एक ऑब्जेक्टिव पे वर्क किया है राइट टू साइट और ब्लाइंडनेस कंट्रोल के लिए, तो वो कौन सी सरकार ने किया है, वो किया है राजस्थान सरकार ने। अगर मैं आपसे बात करूं कि अच्छा ये करेगा क्या, ये आई डोनेट करेगा, ठीक है, ये कैंपेन क्या करेगा, ये करेगा आई डोनेट, है ना। और अभी राजस्थान क्यों न्यूज़ में था, चलो आपको पता होगा, एक तो मानगढ़ धाम, ठीक है, मानगढ़ धाम ये कहाँ पे, ठीक है, ये भी राजस्थान में, जिसे नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया था मोदी जी ने। अगर मैं आपसे बात करूं कि अभी वर्ल्ड टॉलेस्ट, चलो एक चीज़ बताता हूँ, वर्ल्ड का टॉलेस्ट शिवा स्टैच्यू, ठीक है, जिसे विश्वास स्वरूप भी कहा गया, जिसे स्टैच्यू ऑफ बिलीफ भी कहा गया, ये कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ था, ये इनॉग्रेट हुआ था राजस्थान में, ठीक है। वर्ल्ड का, विश्व का सबसे बड़ा शिवाजी का स्टैच्यू, शिवा स्टैच्यू, ठीक है। और और क्या बताऊं, अच्छा गुजरात और राजस्थान ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में आए थे, ये टॉप इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन बने इंडिया के, ठीक है, टॉप इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन बन चुके हैं इंडिया के, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन एक काफ़ी बड़ी उपलब्धि भारत के लिए, in twenty eight critics choice award which film won for best foreign language award. कौन सी मूवी को मिल चुका है बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज अवार्ड? तो ये बन चुकी है ट्रिपल आर, ठीक है। ट्रिपल आर ने एक अवार्ड और जीता बेस्ट सॉन्ग का, ठीक है, काफ़ी फेमस हो रहा है ये बेस्ट ट्रिपल आर का नातो नातो, है ना। अगर मैं आपसे बात करूं कि अब भी कौन सा अवार्ड मिला था, अगर आपको पता होगा तो अब भी मिला था golden globe award, golden globe award, और ये फर्स्ट टाइम मिला था कोई इंडियन सॉन्ग को, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, है ना। ये वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपके एग्जाम में पूछा भी जाएगा ट्रिपल आर से रिलेटेड, ठीक है। और बेस्ट पिक्चर कौन सी मिली है? तो मिली है everything everywhere all at once, है ना। और बेस्ट डायरेक्टर डैनियल क्वान, है ना। तो ये चीज़ आपको पता नहीं होनी चाहिए, बेस्ट पिक्चर याद रख लो, एवरीथिंग और एवरीवेयर, है ना। और ट्रिपल आर के दो अवार्ड्स मिले क्रिटिक्स अवार्ड में, क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड में कौन कौन सा, एक तो बेस्ट सॉन्ग का और बेस्ट फॉरेन लैंग्वेज फिल्म का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, खाशाबा दादा साहिब, ठीक है, जिन्हें हम पॉकेट डायनामो के नाम से भी जानते हैं, जिन्हें रिसेंटली ऑनर किया गया गूगल डूडल के द्वारा ऑन his 97 birth anniversary. ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड थे? तो ये हैं एक रिनाउंड रेसलर थे, जो कि एक फर्स्ट एथलीट भी बने थे, जो कि एक इंडिपेंडेंट इंडिया के, जो कि एक क्या लेके आए थे, ओलंपिक मेडल लेके आए थे अपने प्यारे भारत के लिए, है ना। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड थे, ये थे एक रेसलर। और अगर मैं आपसे बात करूं, इनका जन्म हुआ था 1948 में और इनको 2000 में अर्जुना अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है, जो कि एक इंडिया का स्पोर्टिंग ऑनर भी है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। कहाँ पे इनका जन्म हुआ था? इनका जन्म हुआ था महाराष्ट्र सतना में, ठीक है। तो ये आपको सतारा, सॉरी सतारा, सतारा में इनका जन्म हुआ था, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और इन्हें पॉकेट डायनामो के नाम से जाना जाता है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। R'Bonney Gabriel crowned seventy first Miss Universe 2022 is from which country? कौन सी कंट्री से ये बिलोंग करती है और रिसेंटली इन्हें टाइटल जीत चुका है, जीत चुकी है ये मिस यूनिवर्स 2022 का। तो ये है यूएस से रिलेटेड, है ना, यूएस से ये बिलोंग करती है। और लास्ट ईयर ये 2021 का टाइटल किसने जीता था? तो ये जीता था इंडिया की हरनाज कौर संधू जी ने। अगर मैं आपसे बात करूं इस साल दिविता राय जो कि टॉप 16 तक गई, इंडिया से इनका पार्टिसिपेशन था, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। ये काफ़ी अच्छी चीज़ एक टेलीग्राम पे चीज़ भेजी गई थी। मिस वर्ल्ड इस बार की कौन रही मिसेस वर्ल्ड? वो रही सरगम कौशल। कहाँ से? ये है इंडिया से।
मिस वर्ल्ड कौन रही? कैरोलिना वेलेस्वोका, ये कहाँ से? पोलैंड से। मिस अर्थ कौन रही? मीरिया सुचिका, ये कहाँ से? साउथ कोरिया से। मिस यूनिवर्स कौन है? बेनी गैब्रियल फ्रॉम यूएसए। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ भेजी थी और काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए साबित हो सकती है। इसमें ये आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मिसेस वर्ल्ड 2022 जो कि कौन बनी थी? सरगम कौशल भारत से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। भारत ने इतिहास रच दिया है by defeating Sri Lanka by the largest ever margin of 317 runs in the third and final ODI in Thiruvananthapuram Kerala. अगर मैं आपसे बात करूं, भारत ने इतिहास रच दिया है, किसको हरा के? ये हराया है श्रीलंका को, और कितने रनों से हराया है? तो ये हराया है 317 रनों से। ये काफी एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग ये चीज करी है भारत ने, तो ये आपको पता होना चाहिए कि किसको हराया है। ठीक है, तो इसमें आपको ये जानना है कि श्रीलंका को भारत ने हरा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the fifth highest run scorer in ODI cricket. अगर मैं आपसे बात करूं फर्स्ट कौन है, फर्स्ट में है अपने लेजेंड सचिन तेंदुलकर जी, जिनने कितना स्कोर किया है टोटल 18,426। अगर मैं आपसे बात करूं सेकंड पे है कुमार संगकारा जो कि श्रीलंका से हैं, रिकी पॉन्टिंग थर्ड पे, और सनत जयसूर्या श्रीलंका से अगेन, और विराट कोहली आ चुके हैं अब भारत से अपने। और इन्हें किसको ओवरटेक किया है? इन्हें ओवरटेक किया है महिला जयवर्धने को, जो कि श्रीलंका से ही खेलते थे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और कितना स्कोर हो चुका है इनका? 12,652। आशा करूंगा ये आगे भी रिकॉर्ड ब्रेकिंग अपना परफॉर्मेंस देते ही रहेंगे। ठीक है, तो कौन बन चुके हैं? वो बन चुके हैं विराट कोहली। और एक क्वेश्चन हमेशा क्रिकेट से रिलेटेड आता है जो न्यूज़ में होता है, जैसे अभी ईशान किशन ने 200 प्लस मारा था, तो ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट है। और एक विराट कोहली का ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। और कोई अगर हॉल ऑफ फेम में अगर अपना इंडियन जाता है तो वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, world longest working disc jockey Ray Cadorio pass away recently is from which country. तो ये कौन सी कंट्री से थे? ये थे जापान से। अगर मैं आपसे बात करूं, इस टाइप के क्वेश्चन आपसे ऑबिचरीज में पूछे जाते हैं कि he is known as this and passed away recently, तो ये कौन थे? तो ये आपसे पूछा जा सकता है। तो वो कहाँ से थे? सॉरी, वो थे हांगकांग से। ठीक है, हांगकांग के डीजे थे ये, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, the global risk report 2022 and annual report was release by which organisation. तो ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन देती है रिपोर्ट? तो ये देती है IMF, World Economic Forum, RBI, World Bank. तो आपको बताना है, तो ये देती है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। काफी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। और ये देती है रिपोर्ट 5 डायमेंशंस पे। कई बार क्वेश्चन डायमेंशन से रिलेटेड आ जाते हैं तो वो भी देख लेते हैं। ये कौन कौन से डायमेंशन पे देती है? इकोनॉमिक, ठीक है, इकोनॉमिक, इन्वायरमेंट है ना, और एक सोशल है ना, और टेक्नोलॉजी और जियोपॉलिटिकल।
ठीक है, तो ये चीज़ें आपकी रिपोर्ट से पांच डायमेंशन आपको ये याद रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कौन-कौन सी रिपोर्ट्स रिलीज करती है, एक तो आप ये चीज़ ध्यान रखो, जिस चीज़ में अगर ग्लोबल आ रहा है, है ना, <laughs> ये देखो जिस चीज़ में ग्लोबल आ रहा है आगे वो देती है क्या, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ये चीज़ रिपोर्ट देती है। चलो कौन कौन सी देती है, एक तो global green gap, sorry gender gap है ना, जेंडर गैप रिपोर्ट, और risk report, global risk report, और ग्लोबल आईटी रिफॉर्म्स रिपोर्ट, है ना, और क्या देती है, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स की जो एक रिपोर्ट आती है वो भी कौन देती है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। और एक और देती है, एक एनर्जी ट्रांजिशन रिपोर्ट देती है कौन, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। अगर आप तुक्का लगाना चाहते हैं वर्ल्ड से, डब्ल्यू ई एफ से रिलेटेड कौन सी रिपोर्ट है, तो अगर ग्लोबल मिल रहा है तो उसमें लगा देना world economic forum. Next question देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा स्टेट होस्ट कर रहा है first G twenty infrastructure working group I W G meeting? तो ये होस्ट कर रहा है कौन, ये होस्ट कर रहा है पुणे। अगर मैं आपसे बात करूं, सारी अपन एक देख लेते हैं कौन कौन सी जी ट्वेंटी के अभी स्पेशल मीटिंग्स हुई है, है ना। तो ये कल से स्टार्ट हो जाएगी ये वाली मीटिंग। अभी आपको पता होगा थिंक ट्वेंटी ये कहाँ पे होगी, ये होगी भोपाल में, ठीक है। और अर्बन ट्वेंटी, अर्बन ट्वेंटी ये कहाँ पे हुई, ये हुई अहमदाबाद में, है ना। और साइंस ट्वेंटी, साइंस ट्वेंटी ये हुई बेंगलुरु में। और बिजनेस ट्वेंटी, बी ट्वेंटी ये कहाँ पे हुई थी, गांधीनगर में, है ना। और, और, और फर्स्ट मीटिंग जो होगी वो कहाँ पे होगी, वो पुडुचेरी में, है ना। और कौन सी जी ट्वेंटी शेरपा मीटिंग कहाँ पे हुई थी, ये हुई थी उदयपुर में। और जी ट्वेंटी शेरपा कौन है, वो है अमिताभ कांत जी, ठीक है। तो जी ट्वेंटी से काफ़ी चीज़ें रिलेटेड आपको याद होना चाहिए, आपके SSB वगैरह इंटरव्यू वगैरह में काफ़ी काम ये आने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Union minister of earth science, the entire country will be covered by Doppler weather radar network by which year? कौन से ईयर तक पूरा भारत अपना डॉपलर वेदर रेडार नेटवर्क से कवर हो जाएगा? तो वो हो जाएगा 2025 तक। अब आप ये पूछेंगे कि सर ये डॉपलर इफेक्ट है क्या, चलो इसमें थोड़ा सा अपन डिस्कस कर लेते हैं। स-, अ, समझो ये आप खड़े हो, ठीक है, यहाँ से एक गाड़ी आ रही है, है ना, ये गाड़ी इधर, ये गाड़ी है, ये, ये आपके ये मोशन में है, ठीक है, ये मोशन में है ये गाड़ी, और आप हो ऑब्जर्वर, तो आपकी जो फ्रिक्वेंसी वो क्या रहेगी, एपेरेंट फ्रिक्वेंसी। पूरा खेल यहाँ पे फ्रिक्वेंसी और पिच का है, ठीक है, एपेरेंट फ्रिक्वेंसी रहेगी और यहाँ पे रहेगा पिच और रहेगी फ्रिक्वेंसी, जो आपको बोलना हो। तो जब आपके पास गाड़ी आ रही है तो आप पिच क्या होगा, पिच का होगा हाई और फ्रिक्वेंसी क्या होगी हाई, ठीक है। जब गाड़ी आपके इधर से चली गई, ठीक है, तो पिच क्या हो जाएगा, पिच क्या हो जाएगा डाउन, और फ्रिक्वेंसी भी क्या हो जाएगी कम। तो यही बोलता है डॉपलर इफेक्ट, ठीक है, तो ये अपन काफ़ी डीप में अगर आप फिजिक्स वगैरह पढ़ते हो तो आपको ये चीज़ पता होगी, तो ये चीज़ आप पढ़ सकते हो डीप में। और ये current affairs में आया है तो आपके डॉपलर इफेक्ट से आने के चांसेस बन सकते हैं। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छे से मैंने आपको समझाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है जल्लीकट्टू इवेंट जो कि स्टार्ट हो चुका है in full swing in 3 villages. कहाँ पे स्टार्ट हुआ है? ये हुआ है मदुरई तमिलनाडु में। अगर मैं आपसे बात करूँ, इसको बैन कर दिया था जल्लीकट्टू को 2014 में, और फिर इसके बाद ये आता है प्रिजर्व्ड हो जाता है आर्टिकल 29(1 में। ठीक है, अभी रिसेंटली एक सुप्रीम कोर्ट से आया था, ये डिसीजन आया था, आर्टिकल 29(1 में इसे रखा गया है। अगर मैं आपसे बात करूं, यहाँ पे अभी 80 से प्लस लोग इंजर्ड हो चुके हैं इसमें इवेंट में। ये काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है, तो ये कहाँ पे मनाया जाता है? ये तमिलनाडु में स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और आर्टिकल 29(1 रिलेटेड टू जल्लीकट्टू, ठीक है, ये अभी रिसेंटली प्रिजर्व किया गया है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So quiz of the day आपके लिए, who is the composer of the Golden Globe award winning song Naatu Naatu from the movie triple R. अगर मैं आपसे बात करूं, यह काफ़ी न्यूज़ में अभी ये ट्रिपल आर का नाटो नाटो सॉन्ग, तो आपको इसके जो कंपोजर हैं उनका नाम आपको पता होना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। Rahul Sipligunj, Chandra Bose, A R Rahman, M M Keeravani, है ना। अ, ये काफ़ी अच्छा कमेंट किया था शहील दलाल ने कि भाई आप बार बार मत देखा करो, मैंने आपको इन्फॉर्म कर दिया था टेलीग्राम पे कि कुछ भी अगर होता है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दिया करूँगा, नो प्रॉब्लम, है ना। तो जो भी डिले हुआ है मैं आपको कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी अपना वापिस अपन ऑन द ट्रैक आ पाए। ठीक है, नेक्स्ट क्विज देखते हैं आपके लिए। क्विज ऑफ द डे आपके लिए सेकंड क्विज में वर्ल्ड हिंदी डे जो कि सेलिब्रेट किया जाता है JANUARY 10 को, इसमें आपको थीम बताना है कमेंट सेक्शन में, क्या है हिंदी विश्व, to make Hindi a part of public opinion, इसमें आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। और इनने कमेंट किया है कि जो वोकेबलरी की सीरीज़ है वो कंटिन्यू हो जाएगी, आप उसकी टेंशन मत लीजिए। द हिंदू की जो भी वोकेबलरीज है अपन उसको कवर करते करते चलेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट चीज़ देख। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और डिले के लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा और बहुत जल्दी अपन लोग कवर कर लेंगे, उसकी भी आप टेंशन मत लीजिए। तो अगर आपने desire to learn को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो please follow us on Instagram, and for the PDF you can follow us on desire to learn Telegram channel. This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।